इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं friends कि realme mobile phone में time to take option क्या होता है और आप इस setting का use कैसे कर सकते हैं। friends, जब आप अपने realme mobile phone के setting में जाएंगे और उसके बाद जब आप नीचे आकर जब आप एडिशनल setting में जाएंगे और एडिशनल setting में जाकर जब आप एक्सेसिबिलिटी में जाएंगे तो एक्सेसिबिलिटी में जाने के बाद जब आप थोड़े नीचे आएंगे तो आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा time to take action का। तो आखिर ये setting क्या होता है और इसका use कैसे किया जाता है, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले गाइस, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और पास वाले नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल के ऑप्शन पर जरूर क्लिक कर दीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो इसके लिए आपको चले जाना है अपने realme mobile phone के setting में, उसके बाद नीचे आना है और, और नीचे आकर आपको एडिशनल setting पर क्लिक कर देना है। उसके बाद नीचे आना है और उसके बाद आपको यहाँ एक्सेसिबिलिटी पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको नीचे आना है और उसके बाद आपको ऑप्शन मिल जाएगा time to take action का, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड देखिए, मैं आपको बता देता हूँ कि आखिर time to take action होता क्या है। तो फ्रेंड देखिए, यहाँ पर आपको जो है चार ऑप्शन मिल जाएगा टाइम सेट करने का, दस सेकंड का, तीस सेकंड का, एक मिनट का, दो मिनट का। तो फ्रेंड्स आप यहाँ से जो भी टाइम सेट कर देंगे, एग्जाम्पल के लिए फ्रेंड्स मान लीजिए मैं यहाँ से तीस सेकंड सेलेक्ट कर देता हूँ। अब फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर तीस सेकंड को सिलेक्ट कर दिया। अब फ्रेंड्स हमारे मोबाइल में कोई भी मैसेज या नोटिफिकेशन आएगा तो फ्रेंड्स वो नोटिफिकेशन जो है तीस सेकंड तक हमारे मोबाइल में हाईलाइट होता रहेगा, जब तक कि हम उस पर एक्शन नहीं लेंगे, यानी कि जब तक कि हम उसको हटा ना दें या फिर हम रीड ना कर लें। जैसे कि देखिए ये मैं आपको करके दिखा देता हूं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पर हमें माई इलेवन सर्कल ऐप की तरफ से एक नोटिफिकेशन आया है और फ्रेंड्स ये नोटिफिकेशन यहाँ पर तब तक हाईलाइट होता रहेगा जितना देर हमने वहां पर टाइम सेट किया है, यानी कि 30 सेकंड तक यहाँ पर हाईलाइट होता रहेगा और अगर हम इसे हटा देंगे तो फिर ये यहाँ से हट जाएगा। तो time to take a action setting यही होता है कि अगर आपके मोबाइल फोन पर कोई भी नोटिफिकेशन आएगा तो वो नोटिफिकेशन आपके डिस्प्ले पर तब तक हाईलाइट होता रहेगा जब तक कि आप उस पर अपना एक्शन नहीं लेंगे, यानी कि जब तक आप उसको रीड ना कर लें या फिर जब तक आप उसको नहीं हटाएंगे। तो इस तरीके से आप जो है इस setting को यूज कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।